आज की दुनिया में झूठ धीरे से बोलोगे तो भी सब सुन लेंगे, लेकिन सच चिल्लाने पर भी कोई नहीं सुनता। छू ना सको आसमान तो ना सही, लोगों के दिल को छूने का आनंद भी आसमान छूने से कम नहीं। नमस्कार मेरे प्रिय दोस्तों और दर्शकों, मैं हूं मोहित Kamal shrimali, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 18 जुलाई के इस विशेष एपिसोड में आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं एवं बधाई देना चाहूंगा जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। शुरुआत करते हैं सबसे पहले आज के पंचांग से। तारीख 18 July 2023 है और दिन मंगलवार का है। आज के विशेष उपाय में शिव आराधना के 12 लाभ क्या हैं ये आपको बताने जा रहा हूं। पंचांग की बात करते हैं, संवत 2080 का श्रावण शुक्ल पक्ष चल रहा है। प्रतिपदा तिथि रहेगी, पुष्य नक्षत्र रहेगा, तो वहीं चंद्रमा कर्क राशि में आज के दिन विराजमान है। दोपहर के 3 बजे से 4:30 बजे तक राहु काल का समय है, तो ऐसे में यही कहूंगा कि कोई यात्रा करने से स्वयं को रोकें। शुभ चौघड़िया मुहूर्त आज के दिन 10:30 बजे से 1:30 बजे तक है, तो पूर्व दिशा में यात्रा करना शुभ लाभकारी सिद्ध हो सकता है, पर उत्तर दिशा और नॉर्थ वेस्ट में आज के दिन यात्रा ना करें। अगर बहुत जरूरी है कि करनी ही पड़ेगी, नहीं छोड़ सकते इस यात्रा को, तो दिशाशूल दोष का परिहार करने के लिए गुड़ खा करके अपनी यात्रा आप आरंभ करें। फिर बात आती है सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की, तो आज के दिन आश्रय योग, संख्या केदार योग, गज केसरी योग, सुनफा योग, वैशी योग, पर्वत योग, केंद्र त्रिकोण राजयोग का आपको साथ मिलने वाला है। तो लाख रुपए की बात में शत्रुनाश के लिए एक सरल सा उपाय आपको बता रहा हूं, या फिर यह कहें कि रास्ते में विघ्न जो है उनको हटाने के लिए क्या किया जाए। तो श्रावण में हर मंगलवार के दिन सुबह हनुमान जी के मंदिर में आपको जाना चाहिए और चमेली के तेल और सिंदूर के मिश्रण से चोला अर्पित करना चाहिए हनुमान जी को। इसके अलावा हनुमान जी को पान के पत्ते पर गुड़ और चना आपको अर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से ना ही सिर्फ आपके काम में, आपके रास्ते में जो विघ्न है वो हटते हैं, बल्कि शत्रु से भी आपको यहां पर प्रोटेक्शन मिलती है। आइए अब बात करते हैं आज के राशिफल की। शुरुआत करता हूं मेष राशि से। आपके लिए राशि भाव से फोर्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ है। ओवरऑल यहां पर नेगेटिविटी और प्रेशर तो आपको झेलने को मिलेगा ही, वहीं अष्टक वर्ग में 33 डॉट्स, ओवरऑल 33% आपको सपोर्ट देने का काम करेंगे। पर ऐसे में पिता से मतभेद होना, बहू का सास के साथ में मतभेद होना एवं सास का अपने पुत्र के साथ में मतभेद, यहां पर सरकारी नोटिस प्राप्त करना, और यहां पर अगर क्योंकि जुलाई का महीना चल रहा है तो जो आप टैक्सेस अपने भरने वाले हैं, अपने इनकम यहाँ पर रिवील करेंगे, तो उसमें भी पेपर वर्क के अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम सामने आ सकती हैं। अकाउंट्स डिपार्टमेंट के साथ में यहाँ पर चाहे व्यापारी है या नौकरी करने वाला, यहाँ पर पेपर वर्क की समस्याएं आपको बहुत देखने को मिलेंगी। यहाँ पर गृहिणियों की बात करूं तो आपके लिए पहले ही बता दिया हूं कि रिश्तों में यहाँ पर कहीं ना कहीं तनाव देखने को मिल सकता है। वो तनाव चाहे कहने के कारण हो, खर्चों के कारण हो, या फिर एक नॉर्मल साधारण सी बात कहें, जो टायर वन और टायर टू सिटीज़ में रहते हैं वो इस चीज़ को जानते हैं कि अमेज़ॉन और हर जगह से आप सामान मंगवाते रहते हैं। आज सासू माँ घर पे हैं या फिर पिताजी घर पे हैं, तो बार बार डिलीवरी लेते हुए कहीं ना कहीं ओवर स्पेंडिंग कहें, खर्चों की आदत कहें, उस चीज़ पर आज टोका टोकी आपको देखने को मिल सकती है। यंगस्टर्स भी इस समय में प्रेशर से ज़्यादा गुजरने वाले हैं, तो खर्चे बहुत ज़्यादा कर सकते हैं। कई जगहों पर ऐसे खर्चे जिनको हम कहते हैं कि बिना सिर पैर का खर्चा था, कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी, कुछ भी नहीं था, बस शो ऑफ के कारण या तो फिर एक स्पर ऑफ द मोमेंट में आकर के आपने खर्चे कर दिए, तो इससे आज के दिन परेशान होना पड़ सकता है। यहाँ पर खास तौर पे जो भी लोग वाटर पार्क जाने की सोच रहे हैं या फिर कहीं ना कहीं पे लॉन्ग ड्राइव पे जाने की सोच रहे हैं, तो आपको यहाँ पर पहले ही चेतावनी दे दूं कि ऐसा करने से आज के दिन तो स्वयं को रोक ही लीजिएगा। कोशिश अगर इस चीज़ की करनी है तो 20 तारीख को आप करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अगले आने वाले दो दिन के लिए चाहे ड्राइविंग की बात कहूँ, स्विमिंग पूल में जाने की बात कहूँ, तो इनसे थोड़ा स्वयं को रोकिएगा ज़रूर। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं वृषभ राशि की, तो आपके लिए राशि भाव से थर्ड हाउस में चंद्रमा है, क्षेम तारा का साथ एवं अष्टक वर्ग में तिरयालीस डॉट है। ये क्लोज टू परफेक्शन वाली सिचुएशन है, तो ऐसे में जान आज मैं ये कह सकता हूं कि कमाई तो शानदार है ही, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी अगर सामने आ जाती है, गुजर भी रही हो, तो उसको पकड़ लेना आपके लिए बहुत ज्यादा अच्छा साबित हो सकता है। कई बार यह भी होगा कि आपकी सोच से परे है, शायद हो सकता है कि आपकी जेब में जितने पैसे नहीं है उससे ज्यादा महंगा हो, पर लोन लेकर के उसको खरीद लेना आज के दिन आपके लिए बेहतर सिद्ध हो सकता है। बुकिंग अमाउंट दे देना, अग्रीमेंट बना लेना, ये अपने आप में बहुत ज्यादा होगा, चाहे रेंटल इनकम के लिए हो, कोई प्रॉपर्टी परचेज करनी हो, कोई बैंकिंग स्कीम हो, तो उसमें निवेश करना आज के दिन शानदार साबित हो सकता है। ओवरऑल बहुत ज्यादा अच्छा दिन है, लक का पूरा साथ मिलना। मैं तो ये कहूंगा कि ना चाहते हुए भी चीजें अपने आप आपके लिए सही हो जाएं, आपके लिए रास्ता बंद चल रहा हो, तो ये चीज आज के दिन देखने को मिल सकती है। सफलता तो मिलने ही वाली है, थोड़ा पेशेंस रख करके अगर काम करें तो शानदार कमाई के साथ में रिश्ते बनाने का आज के दिन मौका मिल सकता है। संतान के साथ में लगाव देखने को मिलेगा, तो वहीं घर परिवार में सभी बहुत खुश होंगे। आपकी कोई उपलब्धि के कारण भी हम कहें कि न्यूज कवरेज मिल जाए, लोगों के बीच में नाम बना ले, परिवार का नाम रोशन हो, ये चीजें कही जा सकती हैं। महिला वर्ग के लिए भी आज के दिन शानदार शॉपिंग होना, लोगों के साथ में घूमना फिरना, अच्छी बॉन्डिंग फैमिली में देखना, इससे बहुत ही ज्यादा खुशी होगी। शुभ रंग रहेगा आपके लिए गोल्डन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर एट।
अब बात करते हैं मिथुन राशि की, तो आपके लिए सेकंड हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए यहाँ पर बनती है 70% सपोर्ट की, जिसके कारण सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर दो चीजों में आपको सावधान रहना है। कमाई के अंदर चिंता नहीं है, कमाई को लेकर के आज कुछ नहीं कहूंगा। सेहत को लेकर के थोड़ा आज के दिन जागरूक ज्यादा रहिएगा। चाहे हम ब्लड प्रेशर की बात कहें, आंखों की बात कहें, यहां पर इवन ये होना कि ब्लड प्रेशर इतना हाई होना कि आंखें लाल हो जाए, धुंधला दिखना शुरू कर दे, घबराहट हो, इससे सबसे पहले आज के दिन बच करके रहिएगा। दूसरा, बिना सोचे समझे या फिर दूसरों के कहने में आकर के कहीं पे साइन कर देना, बिना पढ़े साइन कर देना, चाहे rental leave and licence agreement बना रहे हो, चाहे किसी भी पेपर पे साइन कर रहे हो, चेक पे साइन कर रहे हो, दो बार तीन बार चेक करके फिर आगे आप आगे बढ़िएगा, ज्यादा बेहतर रहेगा। कमाई के तौर पे कहूं तो यहां पर आज के दिन कमाई आपकी अच्छी होगी, जो आप सोच रहे हैं वैसी ना हो पर कमाई होगी जरूर। बाहर मार्केट से पैसे वापस प्राप्त भी होंगे, तो यहीं पर खर्चे जो हैं मशीनरी पर, अपने ऑफिस में बेहतर सुविधाओं के लिए आप करते हुए नजर आ सकते हैं। यंगस्टर्स इस समय में दोस्तों के साथ में पढ़ना, ग्रुप स्टडी करना, कॉलेजेस के एडमिशन के लिए इधर उधर डोलना, ये वाली चीजों को करते हुए नजर आएंगे। बिजी रहेंगे, ये नहीं कहूंगा टाइम वेस्ट हो रहा है, बिजी जरूर रहेंगे, कहीं ना कहीं पे इस चीज का इफेक्ट या तो फिर ये कहें रिजल्ट अभी नहीं मिलेगा, एक से दो दिन आपको रुकना पड़ेगा, पर इसका आपको इफेक्ट रिजल्ट पॉजिटिव जरूर मिलेगा। वृद्ध लोगों के लिए भी यही कहूंगा कि थोड़ा सोच समझ करके आज के दिन घर में बातें कहें। हो सकता है कि आपकी कोई बात किसी को चुभ जाए, उसके कारण या तो फिर रिस्पॉन्स ऐसा मिले जो आपको पसंद ना हो, या तो फिर अचानक से सामने से इंसान पलट करके निकल जाए तो वो भी आपको पसंद नहीं आएगा। तो इसके लिए थोड़ा स्वयं पर काबू रखने के लिए कह रहा हूं, इसके अलावा और कुछ भी नहीं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 5। अब बात करते हैं कर्क राशि की, तो आपके लिए राशि भाव में ही चंद्रमा है, साधक तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स 100% पॉजिटिव सिचुएशन बनाते हैं, जिसके कारण भाग्य का साथ मिलना, अच्छी बातें होना, पुराने दोस्तों से मेल मिलाप, ये आज के दिन संभव है। तो यहां पर अपने घर की सुख सुविधाओं को बढ़ाने की कोशिश ये भी आज के दिन आप करते नजर आ सकते हो। इसमें आपको सफलता भी प्राप्त होने वाली है। फिर वो चाहे अपने ऑफिस में एक्सपेंडिचर जिसे हम कहते हैं कि खर्चे हैं, पर ये खर्चे वो हैं जिससे आपका बिजनेस और बढ़े, तो इन खर्चों को इन्वेस्टमेंट का नाम मिल जाता है कि हम हमारे बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो यही चीज आज के दिन आपको भी देखने को मिलेगी कि दूसरों की नजरों में जो खर्चे हैं वो असल में आपका इन्वेस्टमेंट है, और इस इन्वेस्टमेंट को करने से पीछे नहीं हटना है, क्योंकि इससे शानदार फायदा आपको जरूर मिलेगा। आज के दिन कॉन्फिडेंस स्वयं में बड़ा है, लोग आसपास में कुछ भी कहें उससे फर्क नहीं पड़ता। बात इतनी सी होती है कि अज्ञानी का कॉन्फिडेंस उसको और ज्यादा बड़ा बना देता है, वहीं ज्ञानी का कॉन्फिडेंस उसे गहरा बना देता है। आज के दिन यही है कि आप ज्ञानी है जिसको कॉन्फिडेंस मिल रहा है, तो गहराई आपकी बातों में ज्यादा देखने को मिलेगी।
सुख सम्मान भी प्राप्त होगा। तो लोगों के साथ में बैठ करके चाहे विचार विमर्श हो, कमिटमेंट प्राप्त करना हो, बिजनेस कमिटमेंट्स हो, कॉन्ट्रैक्ट्स हो, उसकी तरफ आज के दिन चर्चाएं आपकी ज्यादा बढ़ने वाली हैं। शुभ रंग इसमें रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9। अब बात करते हैं सिंह राशि की। आपके लिए ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पर आपके लिए बन रही है 20% सपोर्ट की, जिसके कारण ये कहूंगा कि आज के दिन कहीं ना कहीं पे खर्चे बहुत ज्यादा होना, अपनी सोच से परे खर्चे होना, कहीं ऐसे खर्चे जो कि आपने सोचे भी नहीं और आपके सामने बने चले जा रहे हैं। खाने में समय ना दे पाना, अपने काम में बहुत बिजी रहना पर उसका आपको रिजल्ट ना मिलना, अपने काम पर शक करना कि इतने समय की मेहनत जो है वो रंग क्या ला रही है, तो सेल्फ डाउट वाली जो सिचुएशन है वो यहाँ पर बन रही है। तो वहीं अपने पिता के साथ में विचार विमर्श करते हुए डर और भय का माहौल बना देखने को मिलेगा। चिंताएं बड़ी सताने वाली हैं, तो ऐसे में आज के दिन खर्चों पर थोड़ी लगाम लगाइए। तो वहीं सोच समझ करके चीजों को बात करें। हो सके तो आज के दिन पिताजी के सामने ही ना पड़े तो ज्यादा बेहतर है खुद के लिए, चाहे वो अपने बॉसेस हों, अपने पिताजी हों, जिसको भी हम एक हायर पावर कहें या फिर एक हायर अथॉरिटी कहें जहां पर हम रहते हैं, तो उनसे आज के दिन थोड़ा बच करके ही चलने की आपको यहाँ पर राय दे रहा हूं। ऐसे में मति भ्रम होना, इसके भी शिकार बन सकते हैं। लोग मीठी मीठी बातें करके फंसाने की कोशिश कर सकते हैं। यहां पर एक बात का ध्यान रखें, सामने वाले के कहने भर से चीजें नहीं होती। खुद की स्टडी करना, खुद को रिसर्च करना, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले, कहीं भी रुपए देने से पहले बड़ा जरूरी है। इसको इंश्योरेंस सेक्टर में कहा जाता है ड्यू डिलिजेंस। ये ड्यू डिलिजेंस करके अगर आगे बढ़ेंगे तो जीत में रहेंगे, दूसरों की बातें सुन करके आगे बढ़ गए तो कोई फायदा नहीं है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9। अब बात करते हैं कन्या राशि की। आपके लिए राशि भाव से आज के दिन इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 34 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिव है और ऐसे में चाहे हेल्थ वाइज रिकवरी कहूं, बैक पेन बहुत ज्यादा हो रहा था, वर्कलोड बहुत ज्यादा था, इनसे परेशान हो रहे थे, कहीं ना कहीं खुद के काम के अंदर नुक्स निकाले जा रहे थे, तो इन चीजों से इस समय में राहत मिलने वाली है। मॉनेटरी गेन भी होगा यहां पर। तो वहीं इंसान जो बाहर मार्केट में रुपए लगा बैठा है, आज के दिन कलेक्ट करना चाहता है, कोशिश करिए, जीत आपको जरूर मिलेगी। यंगस्टर्स जिनकी उम्र हो चुकी है विवाह की, बातें चल रही है, बन नहीं पा रही, आज के दिन बात कीजिए, आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स जरूर मिलेगा। घर परिवार में मेहमानों के आने भर से भी शायद हो सकता है कि कोई आपको सही सुझाव दे दे, सही दिशा में दे दे, तो यहां पर हो सकता है कि उनकी दिशा के कारण ही आपका जो विवाह संबंध है वो तय हो सकता है। यहां पर कमाई अच्छी है, खर्चे कम है, तो सेविंग और इन्वेस्टमेंट की तरफ आपका यहां पर इंटरेस्ट कहें या फिर फोकस जरूर आगे बढ़ना चाहिए। शुभ रंग रहेगा ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लिए टेंथ हाउस में चंद्रमा है, शेम तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिव है, जिसके कारण सफलता आज के दिन मिलने वाली है। चाहे आप बिजनेस की बात कहें, खास तौर पे आईटी फर्म से जो रिलेटेड लोग हैं, टेक्नोलॉजी ड्रिवन कंपनीज में काम करते हैं, एमएनसी में काम करते हैं, फाइनेंस या तो फिर बैंकिंग इंडस्ट्री में काम करते हैं, उनके लिए आज का दिन सबसे बेहतर सिद्ध होने वाला है। घर परिवार का सुख और समर्थन आपको प्राप्त होगा। तो वहीं जहां पर काम करते हैं या फिर जहां बिजनेस चलाते हैं तो वहां पर लोगों का आज सम्मान भी प्राप्त होने वाला है। कहीं ना कहीं एक्सपेंडिचर जो आपके मार्केटिंग की तरफ कहें, प्रचार की तरफ कहें, ये आज के दिन रंग जरूर लाने वाले हैं। लोगों का काम करके उसी समय पेमेंट मिलने से भी खुशी होगी। तो यहां पर कमाई के तौर पे परेशानियां नहीं देखने को मिलने वाली। पर यह भी बात है कि आज के दिन लोगों के साथ में बैठ करके दिमाग के घोड़े दौड़ेंगे कहीं ना कहीं पे कि कैसे एक्सपैंड करना चाहिए, क्या करना चाहिए, चाहे किताबें पढ़ के कहें, लोगों के साथ में बैठ करके कहें, पर आज के दिन दिमाग जो है नई स्ट्रैटेजीज पर, एक्सपेंशन पर चलने वाला है। एनर्जी आप में बहुत देखने को मिलेगी। तो यंगस्टर्स भी इस समय में अपने कैरियर के अंदर एडवांसमेंट की बात कहें, नई जॉब के प्राप्ति की बात कहें, कॉलेज एडमिशन्स की बात कहें, तो यहाँ पर उनको भी सफलता जरूर मिलने वाली है। महिलाओं के लिए इस समय में घर परिवार का साथ और समर्थन पूरा तरीके से मिलने वाला है, अच्छी बॉन्डिंग देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर कोई भी आप रिक्वेस्ट करके देखिए, आपकी रिक्वेस्ट हो या फिर आपका कोई सुझाव हो, वो जरूर माना जाएगा। ऐसे में ग्रीन कलर का इस्तेमाल कीजिए, आपके लिए बहुत ज्यादा शुभ रहेगा। तो शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर वन। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। आपके लिए नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए यहां पर बनती है दैट इज 30% सपोर्ट की। और यहां पर आपको एक सुझाव देता हूं उपाय के तौर पे, सबसे पहले अगले सोमवार से पहले अपने घर में हो सके या तो फिर महाकाल शिवलिंग या तो फिर पारद का शिवलिंग जरूर स्थापित कर ले और उसका अभिषेक इस पूरे श्रावण माह में करें। ऐसा करने से सबसे पहले अब बात करें आज के दिन क्या आपको देखने को मिलेगा और लगातार जो आपके लिए है कहीं ना कहीं गलत फहमियां उत्पन्न होना, शत्रुओं का आप पर दबाव बनाना, ये देखने को मिलने वाला है। यहां पर जिसे हम कहते हैं मति भ्रम हो गया, गलत डिसीजन ले लिया, बाद में जाकर के दुख हुआ, ये चीजें आज के दिन देखने को मिलने वाली है। और ये पूरी सिचुएशन ट्वेंटियथ की मॉर्निंग तक, 20 तारीख की सुबह तक चलेगी। तो ऐसे में कोशिश ये करें कि सबसे पहले तो जो भी आसपास में शिव मंदिर हो वहां पर जाएं, जल अभिषेक जरूर करें, स्वयं को शांत करें, खुद की मति को सबसे पहले हम बेहतर बनाएं। दूसरा, यहां पर जो कंपटीशन है, कंपटीशन से बचने की कोशिश करना ज्यादा बेहतर रहेगा। आज के दिन हेड ऑन कोलिजन कर लेना, लोगों के साथ में गुस्सा दिखा देना, ये स्वयं के लिए नुकसानदेह सिद्ध हो सकता है। यहां पर यह भी कहूंगा कि किए हुए काम का पेमेंट जो प्राप्त होना था, आज एटीट्यूड कहें, ईगो कहें, फ्रस्ट्रेशन कहें, इसके कारण आपके जुबान से कोई निकली हुई बात आपके पेमेंट को रोक सकती है। सामने वाले ने मानस बना लिया था कि कुछ पेमेंट कर भी दूं, पर आपका ऐसा एटीट्यूड देख करके आपका पेमेंट रुक सकता है। तो अपने एटीट्यूड पर, गुस्से पर थोड़ा यहां पर कंट्रोल आज के दिन जरूर कीजिएगा। धार्मिकता की तरफ जहां रुझान ज्यादा बढ़ेगा तो वहीं पर घर परिवार के अंदर चीजों को लेकर के छोटी-छोटी बातों पर, जिसको हम कहते हैं राई का पहाड़ बना दिया, वो वाली चीजें देखने को मिल सकती हैं कि बात कुछ भी नहीं थी पर उस पर इतना ज्यादा बात हो गई, इतना गहरा अध्ययन हो गया, हर किसी ने इतनी ज्यादा बातें कर ली कि जहां पर आराम से मुझे माफ कीजिए कह करके सिचुएशन से बाहर निकला जा सकता था, अब वहां पर अटक सकते हैं। चाहे आप वृद्ध हैं तो भी यही कहूंगा कि आज के दिन छोटी-छोटी बातों को लेकर के गुस्सा कर देना या तो फिर वापस बोल देना, ये आज के दिन घर का माहौल खराब कर सकता है। यहां पर यंगस्टर्स जो है खास तौर पे कोशिश कर रहे हैं कि नई जॉब के लिए इंटरव्यू देने जाएं या फिर एग्जिस्टिंग जॉब से ट्रांसफर लेना चाहते हैं, प्रमोशन की बात करना चाहते हैं, आज के दिन आपको कहूंगा मत कीजिएगा, प्रमोशन होता हुआ आपका रुक सकता है। यहां तक कि कहूंगा कि आपकी जगह किसी और को प्रमोशन दिया जा सकता है सिर्फ और सिर्फ इस बात को देख करके कि आप नीडी हैं, या तो फिर आपकी परफॉर्मेंस पर उंगली उठा करके आपको पीछे खिसका दिया जाए। ऑफिस पॉलिटिक्स के शिकार कहें तो वो बन सकते हैं। बेसिकली कहने का मतलब ये है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए गोल्डन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं धनु राशि की, तो एट्थ हाउस में चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ, अष्टक वर्ग में थर्टी फोर डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन तो आपके लिए यहाँ पर सिक्सटी सेवन परसेंट सपोर्ट की बन जाती है, पर फिर भी यहाँ पर दो चीजों से आपको सावधान कर दूं। गाड़ी चलाते समय बहुत ज्यादा ध्यान रखें, मानसून है, इसके कारण एक्सीडेंट हो जाना, पुअर विजिबिलिटी के कारण कोई परेशानी हो जाना, गाड़ी खराब हो जाना, इनसे आपको ग्रसित होना पड़ सकता है। पंक्चुअलिटी जो आप इतनी ज्यादा सोचते हैं, आज पंक्चुअलिटी में ही परेशानी आ सकती है, जिसको हम कहते हैं कि पुअर टाइम मैनेजमेंट है। पुअर टाइम मैनेजमेंट के शिकार हो सकते हैं, चाहे अनचाहे में होगी ये बात। कई बार होता है कि ग्रह अपने आप अपना प्रभाव कैसे दिखाएंगे, वो इन चीजों से आपको कहीं ना कहीं पे अपने चपेट में कहें लाने की कोशिश करते हैं, और वही चीज आज के दिन देखने को मिलेगी कि हम ना चाहते हुए भी चीजों में फंसते चले जाएंगे। स्वास्थ्य को लेकर के भी थोड़ा यहां पर ज्यादा जागरूक रहिएगा, खास तौर पे अगर आप हार्ट पेशेंट हैं, डायबिटीज है आपको, अस्थमा है, या तो फिर जिसे हम कहते हैं कि एलर्जी है किसी फूड आइटम से, तो आज के दिन बहुत ज्यादा बच करके रहिएगा इन सब चीजों में। घर परिवार में भी यही देखने को मिलेगा कि ससुराल पक्ष का हस्तक्षेप आपके घर के अंदर, आपके घर की बातों में आज के दिन ज्यादा देखने को मिले, जिसके कारण आपका और आपके लाइफ पार्टनर का लाइफ यहाँ जो बॉन्डिंग है या रिलेशनशिप है उसके अंदर परेशानी आ सकती है। एक दूसरे पर उंगली उठा लेना, एक दूसरे को डांट देना, गुस्सा कर देना, इनसे दूसरों को यहाँ फायदा मिल सकता है, पर स्वयं के घर के अंदर तो परेशानियां ज्यादा बढ़ जाएंगी। तो थोड़ा यहाँ पर सोच समझ करके आगे बढ़े। यहाँ फ्रेंड्स का साथ मिल सकता है, कलीग्स कहीं ना कहीं पे सपोर्ट दे देंगे, पर ओवरऑल जो नेगेटिविटी है उसको आज के दिन झेलना ही पड़ने वाला है। ऐसे में यही कहूंगा कि थोड़ा लॉजिकल रीजनिंग के साथ में आगे बढ़े, थोड़ा अपने आप को फ्लेक्सिबल रखें, विनम्र रखें, तो जीत में रहेंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। अब बात करते हैं मकर राशि की, तो आपके लिए सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का साथ, अष्टक वर्ग में ट्वेंटी डॉट्स हैं। ये सिचुएशन सिक्सटी परसेंट आपके लिए पॉजिटिव जरूर है, पर यहां पर यही कहूंगा कि बहुत ज्यादा एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कहें, अनएक्सपेक्टेड गेन कहें, इसकी प्राप्ति नहीं हो सकती। दिन सुखमय जरूर बीतेगा, पर कहीं ना कहीं पे ये चीज़ है कि वर्कलोड ज़्यादा नहीं है, कमाई ज़्यादा नहीं है, संतुष्ट हूं बस इस कारण कि आज के दिन परेशान नहीं होना पड़ रहा, मानसिक तौर पर मैं खुश हूं, लो प्रेशर है, तो ये चीज़ आप देख करके खुश हो सकते हैं। सुख सुविधाओं में यहाँ पर सेम की सेम चीज़ें बनी हुई है, हेल्थ वाइज परेशानी नहीं है, लाइफ पार्टनर के साथ में नॉर्मल रिलेशनशिप रहने वाली है। यहाँ पे ये नहीं कहूँगा कि बहुत ही अच्छी बातें हो गई, बहुत अच्छी बॉन्डिंग है, जस्ट नॉर्मल जिस तरीके से आपका रूटीन चलता है, आज के दिन रूटीन वाला ही बात है कि रूटीन में चल रहे हैं। नौकरी पेशा लोग जो हैं उनके लिए ज़रूर ये चीज़ कहूँगा कि कहीं ना कहीं आज के दिन आपकी मेहनत, नए लोगों को जोड़ना, पैसे निकलवाना या फिर कहीं ना कहीं किसी को फेवर करना, ये आज के दिन आपके लिए बेहतर सिद्ध हो सकता है, आपके लिए नए दरवाजे खोल सकता है, जिसको हम बोलते हैं कि दरवाजे पर पहुंच गए पर कोई खोल नहीं रहा है। कहीं ना कहीं you are not welcome in that particular room जहां पर पावरफुल इन्फ्लुएंशियल लोग बैठते हैं। ये आज का दिन आपके लिए इस तरीके से बन रहा है कि कहीं ना कहीं उन दरवाजों तक पहुंच गए हैं, खटखटा रहे हैं और कहीं ना कहीं वो पॉसिबिलिटी बन जाएगी कि अब उस रूम में हम एंटर कर पाएं। मेटाफर है, इसको इस मेटाफर के तरीके से ही समझिएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 4। अब बात करते हैं कुंभ राशि की, तो आपके लिए राशि भाव से सिक्स हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का सात, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं। सिचुएशन यहाँ पर 70% आपके लिए पॉजिटिव बन रही है, जिसके कारण हेल्थ वाइज तो रिकवरी देखने को मिलेगी। खास तौर पे यंगस्टर्स जो हैं या फिर जो जॉब करते हैं, प्रमोशन की सोच रहे हैं, जॉब ट्रांसफर की सोच रहे हैं, कंपनी स्विच करने के बारे में सोच रहे हैं, या फिर अब ये कहें कि कंपनी नहीं जॉब छोड़ करके स्वयं का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, तो इस तरफ प्लानिंग स्टेज जो है या फिर एग्जीक्यूशन स्टेज जॉब चेंज करने वालों के लिए प्रमोशन के लिए ज़्यादा बेहतर है। जो जॉब छोड़ करके अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहता है तो आपको यहां पर प्लानिंग स्टेज जो है वो काफी ज्यादा स्ट्रांग होता नजर आने वाला है। इनकम में बड़ी वृद्धि देखने को मिलेगी, तो वहीं लक का साथ भी मिलेगा। भाग्यवशात लोग आकर के मदद कर दें या फिर ये कहें दोस्त हो गए, रिश्तेदार हो गए, ससुराल पक्ष हो गया, तो यहां से मॉनेटरी और इमोशनल दोनों ही सपोर्ट आपको मिल सकते हैं। दिन पॉजिटिव जरूर है, प्रेशर कम है, तो ऐसे में सेल्फ डेवलपमेंट की तरफ आपकी जो कोशिशें हैं वो ज़्यादा यहाँ पर रंग लाने वाली हैं। घर परिवार के अंदर स्थितियां नॉर्मल रहेगी, तो वहीं बच्चों के साथ में लगाव आज के दिन ज़्यादा देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर ग्रीन कलर का इस्तेमाल कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा कि बॉटल ग्रीन, डार्क ग्रीन जिसे कहा जाता है उसको इस्तेमाल करें, तो वहीं शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर 1। अब बात करते हैं मीन राशि की। आपके लिए फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स हैं। सिचुएशन आपके लिए बन जाती है 70% सपोर्ट की। यहां पर यह कहेंगे कि लॉजिकली आप बहुत ज्यादा साउंड और परफेक्ट बन रहे हैं। कैलकुलेटिव माइंड जो है वो बहुत ही ज्यादा आज के दिन अच्छा है। हर चीज में जल्दी से क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए वहां पर स्टेबिलिटी देखने को मिलेगी। डिसीजंस आपके बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग और सुलझे हुए होंगे। पर यहां पर कहेंगे घर के पक्ष से, चाहे संतान की बात कहें, उनकी पढ़ाई को लेकर के परेशानी है, हम ये कहें कि रिश्तेदारों के यहाँ पर मांगने की परेशानी है कि रिश्तेदार पैसे मांग रहे हैं, फेवर मांग रहे हैं, कहीं ना कहीं से बिना कहे घर पर आ रहे हैं, तो इससे परेशानियां कुछ हो सकती हैं स्वयं की वर्किंग लाइफ में। पर वर्किंग लाइफ यहाँ पर आपकी आज के दिन शानदार रहने वाली है। पैसों की कमी नहीं है, उल्टा अपॉर्चुनिटी ज़्यादा देखने को मिलेगी। अपने कार्यों के अंदर भी आपको यहाँ पर इमीडिएट इफेक्ट अपने डिसीजंस का ज़रूर देखने को मिलने वाला है। खासतौर पे जो कंटेंट क्रिएटर्स हैं, ऑनलाइन कमाई करने वाले हैं, या फिर यहाँ पर फाइनेंस के अंदर काम करते हैं, यहाँ तक कहूँ कि स्टार्टअप कल्चर के अंदर जो काम करते हैं, कोई भी पोस्ट पे आप काम करते हैं स्टार्टअप्स में, तो यहाँ पर आज के दिन आपको कहीं ना कहीं से बेटर अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं। आपके काम के अंदर ज़्यादा पॉलिश आज के दिन देखने को मिल सकती है। ऐसे में व्हाइट कलर का इस्तेमाल आज के दिन जरूर कीजिएगा। तो शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर फोर। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की कि शिव आराधना के बारह लाभ क्या है। शिव साधना यानी कि आराधना करने से मनुष्य को जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में विजय की प्राप्ति होती है। शिव आराधना करने वाले व्यक्ति को जीवन के हर क्षेत्र में पूर्ण सफलता मिलती है। भगवान शिव के ध्यान में व्यक्ति रोग मुक्त होता है क्योंकि वो वैद्यनाथ हैं। भगवान शिव शक्ति पुंज हैं, दिव्य हैं, अतः उनकी पूजा अर्चना से शरीर से अद्भुत ऊर्जा, बल, साहस की अनुभूति होती है। भगवान शिव मृत्युंजयी हैं, इसका मतलब कि उनकी आराधना हमें अकाल मृत्यु के भय से मुक्त करती है और सदैव रोग मुक्त भी रखती है। अब शिव गृहस्थ जीवन के आदर्श हैं, जो अनासक्त रहते हुए भी पूर्ण गृहस्थ स्वरूप है। इनकी आराधना से गृहस्थ जीवन में अनुकूलता प्राप्त होती है और गृहस्थ जीवन सुखमय बनता है। कहते हैं ना कि जोड़ा कैसा हो, महादेव और पार्वती जैसा हो। तभी इसके लिए महादेव की पूजा, भोले भंडारी की पूजा जरूर करनी चाहिए, उनकी आराधना करनी चाहिए। भगवान शिव कुबेर के अधिपति हैं, यानी कि लक्ष्मी प्राप्ति के लिए इनकी आराधना का विशेष महत्व है। भगवान शिव सौभाग्यदायक है, मतलब रात्रि कुंवारी कन्या द्वारा इनकी आराधना मनोवांछित वर प्राप्ति के लिए सबसे ज्यादा बेहतर मानी जाती है। जो भी स्त्री संतान सुख, पुत्र सुख की कामना से इनकी पूजा अर्चना करे, उन्हें शिव कृपा से पुत्र प्राप्ति होती है, क्योंकि शिव पुत्र प्रदान करने वाले देवता हैं। शिव की भक्ति दुष्ट दलन यानी कि शत्रुनाश के लिए करना भी बहुत ज्यादा हितकारी माना जाता है। शिव मोक्ष के अधिष्ठाता है, मोक्ष की कामना से भी इनकी भक्ति विख्यात है।
इतने भोले हैं महादेव कि उनकी आराधना व्यक्ति के भाग्य को पलट सकती है, शीघ्र ही सर्वस्व दे देते हैं। तो ऐसे में उनकी भक्ति अगर की जाए, सच्चे मन से अगर की जाए, तो आपके भाग्य को भी आप चमकता हुआ देख सकते हैं। भगवान शिव संपूर्ण स्वरूप हैं, इसलिए इनकी आराधना जीवन पर्यंत की जाती है और विशेष करके शिवरात्रि में और श्रावण माह में इनकी आराधना से व्यक्ति अपने इष्ट के दर्शन पाकर धन्य हो जाता है और समस्त मनोरथ पूर्ण हो जाते हैं। श्रावण माह में भी भगवान भोलेनाथ शीघ्र प्रसन्न हुए माने जाते हैं, तो इसके कारण यहां पर भी अत्यंत शुभ फल आपको मिल सकते हैं। आपको 12 ऐसे मुख्य लाभ बताया हूं जिसके कारण इस श्रावण माह में हर सोमवार ही नहीं बल्कि पूरे महीने आप शिव की भक्ति में लीन रहे। फायदा आपका है, भला आपका है, आपके परिवार का है। अब बस बात इतनी है कि आप क्या चाहते हैं। अगर शिव भक्ति से प्रसन्न होकर के महादेव अगर आपको आशीर्वाद दें तो कुछ भला ही होगा। इसके लिए कहता हूं, जब उपाय कहूं तो कीजिएगा जरूर। हमेशा की तरह प्रार्थना आप जानते ही हैं कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।